नमस्कार, न्यूज़ क्लिक के खोज खबर कार्यक्रम की शुरुआत आज हम कर रहे हैं दो महान कलाकारों को श्रद्धांजलि देकर, इरफान खान और ऋषि कपूर। दोनों जो बिल्कुल सच्चे इंसान और महान कलाकार थे, उनका असमय निधन हुआ, दोनों कैंसर से पीड़ित थे। और एक बात उन्होंने अपनी छोटी और अर्थपूर्ण जिंदगी में साबित की कि जो नया नॉर्मल चला है इस समय देश में, कि सत्ता के आगे बिल्कुल लमलेट हो जाना, दंडवत हो जाना, सत्ता जो कहे उसमें हाँ में हाँ मिलाना।
इस नए नॉर्मल के खिलाफ ये कलाकार खड़े हुए दोनों ही, इरफान और ऋषि कपूर, और इसे सिरे से नकार दिया।
ये दोनों कलाकार इस मामले में भी बिल्कुल अलग थे कि इन्होंने अपनी पूरी उम्र, अपनी कला की उम्र और अपनी निजी जिंदगी दोनों में सच का साथ दिया और सत्ता को आईना दिखाने का काम किया। क्या आप जानते हैं भारत देश के टॉप 50 गरीब लोगों के नाम? इन टॉप 50 गरीब लोगों को मोदी सरकार ने जबरदस्त इनाम दिया। 68,607 करोड़ रुपए इनके जो बकाया थे देश पर, वह उन्होंने बट्टे खाते में डाल दिया। ये जानकारी सूचना के अधिकार के तहत साकेत गोखले ने हमारे सामने पेश की है। इससे पहले राहुल गांधी संसद में ये सवाल उठा चुके हैं और उनका सवाल अगर आप देखिए, जो उन्होंने दोबारा ट्वीट भी किया, बिल्कुल यही था कि जो 50 बड़े डिफॉल्टर्स हैं उनके नाम सरकार बताए। और उस समय हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इस बारे में जानकारी देने से पूरी तरह से इनकार कर दिया था। आज जब यह लिस्ट हमारे सामने आई है, जो इस समय आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही होगी, उससे पता चलता है कि मोदी सरकार की प्राथमिकता क्या है। इसमें सबसे दिलचस्प बात जो है वह है इन डिफॉल्टर्स के जो करोड़ों रुपए हैं, हजार करोड़ रुपए, क्योंकि इसमें ओवरसीज जो देनदारियां हैं वो नहीं है, सिर्फ भारत की जो देनदारियां हैं उन्हीं को बट्टे खाते में डाला गया है, मतलब वो जानकारी हम तक पहुंची है। अगर इस जानकारी पर थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए तो देश के जो टॉप भगोड़े हैं, जिन्हें देश खोज रहा है तथाकथित ढंग से, उन भगोड़ों की भी टॉप टेन में नाम है। इस समय आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा ये 50 लोग जो सबसे ज्यादा गरीब मोदी सरकार को लगे, इनमें से कुछ की शक्ल।
ये जो तीन शक्लें आपको दिखाई दे रही हैं, ये देश के भगोड़े हैं, जिनके खिलाफ आपराधिक कार्रवाई देश की सत्ता संस्थान इस समय कर रही है। यहां दो चीजें बहुत अहम हैं जो हमें और आपको इस समय समझना चाहिए, जो ये कम से कम ये लिस्ट अपने आप बता रही है कि इस समूह की ये जो दोनों मेहुल चौकसी और नीरव मोदी हैं, ये दोनों रिश्तेदार हैं, दोनों की प्रधानमंत्री से बहुत नजदीकी रही है। और यहां पर हम आपको यह भी याद दिलाना चाहेंगे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले कार्यकाल में जब अपने आवास पर एक बैठक बुलाई थी, उसमें मेहुल चौकसी को संबोधित करते हुए कहा था, और हमारे प्यारे मेहुल भाई। ये वही मेहुल भाई हैं जो भाग गए, दूसरे देश की उन्होंने नागरिकता ले ली, जिन पे करोड़ों रुपए का बकाया है, जो भारत आने को तैयार नहीं। सब कुछ होने के बावजूद इन पे पांच हजार करोड़ रुपए का जो पूरा कर्जा है उसे बट्टे खाते में सरकार डाल देती है। वहीं दूसरी तरफ हमें दिखाई देता है कि जो बाकी कंपनियां हैं उनके ऊपर भी इसी तरह की मेहरबानी मोदी सरकार ने की। खास तौर से ध्यान दीजिए, किंगफिशर, Kingfisher Airlines जो अचानक बंद होती है, सैकड़ों लोग बेरोजगार होते हैं, वे भाग जाते हैं रातों रात। उनकी जो कंपनी है उसको भी 2000 करोड़ रुपए का जो उसका कर्जा है उसे भी यह सरकार बट्टे खाते में डाल देती है। यहां दो तीन चीजें इससे पहले कि हम दूसरी सूची पर आएं जो ध्यान देने की है कि ठीक दो साल पहले नीरव मोदी के कारनामों से भारत में सबसे बड़ा बैंक घोटाला सामने आया था। इस हीरा व्यापारी ने करीब दो अरब डॉलर, दो अरब डॉलर की हेराफेरी का इन पर आरोप लगा। इस मामले में जो उनके मामा हैं मेहुल चौकसी, जिनका हम जिक्र कर चुके हैं, वे भी आरोपी हैं। नीरव इस समय इंग्लैंड में हिरासत में है, जबकि चौकसी वेस्ट इंडीज के एंटीगुआ में रह रहे हैं। ये सारी चीजें क्या अकारण हो रही हैं? इसी तरह से आइए विजय माल्या पर बात करते हैं। किंगफिशर के जो पूर्व मालिक, पूर्व सांसद विजय माल्या मार्च 2016 में भारत छोड़ के चले गए। उन पर 17 भारतीय बैंकों के कुल मिलाकर 9000 करोड़ रुपए, 9000 करोड़ रुपए बकाया थे। इसके बाद उन पर वित्तीय हेराफेरी और मनी लॉन्ड्री के भी केस दर्ज किए गए। वह अभी इंग्लैंड में हैं और भारत प्रत्यर्पित करने के लिए आदेश के खिलाफ वहां कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं। ये तीनों ही लोग भारत नहीं आना चाहते हैं और भारत सरकार करोड़ों रुपए इन पे जो बकाया है उनको वसूलने के बजाय इनकी कंपनियों पर क्या मेहरबानी कर रही है। और ये सारी मेहरबानियां ऐसे समय हो रही हैं, ऐसे समय हमारे सामने आ रही हैं जिस समय सरकार यह बताने की कोशिश कर रही है कि कोरोना से लड़ने के लिए देश के पास पैसा कम है, तनख्वाहें काटी जा रही हैं। यह तो रहा भगोड़ों का सिलसिला। सिर्फ भगोड़े ही तो नहीं है टॉप 50 की लिस्ट में।
इस टॉप 50 की लिस्ट में जो कुछ नाम बहुत दिलचस्प हैं जिन पे हम आपसे बात करना चाहेंगे, वह हैं रामदेव और बालकृष्ण, जिनकी कंपनी है पतंजलि आयुर्वेद। अभी आपको दिखाएंगे हम कि उन्होंने किस तरह से एक कंपनी का अधिग्रहण किया, वो कंपनी ली उन्होंने, उसका नाम है रुचि सोया इंडस्ट्रीज, वह भी इस लिस्ट में शामिल है। जब वह कंपनी पतंजलि आयुर्वेद ले रही थी उस समय वह दिवालिया होने के कगार पर थी, उस पर हजारों करोड़ रुपए बकाया थे और बैंक उसे दिवालिया घोषित करने की प्रक्रिया को भी शुरू कर चुके थे। और यहां देखिए, एक तरफ बैंक उसे दिवालिया घोषित करने की प्रक्रिया कर रहे थे, दूसरी तरफ पतंजलि उसे खरीद रही थी और खरीदते समय भी बैंक इस खरीद को संभव बनाने के लिए लोन दे रहा था। और आज ये जो 50 गरीबों की सूची जारी हुई है या जिसे निकाला है आरटीआई एक्टिविस्ट ने, साकेत गोखले ने, उससे हमें पता चलता है कि सोया, रुचि सोया इंडस्ट्रीज के 2212 करोड़ रुपए बट्टे खाते में डाले गए। ये जो पूरी प्रक्रिया है ये बहुत ही जबरदस्त इन्वेस्टिगेशन की मांग करती है। यह बताती है कि किस तरह से जो मोदी सरकार से मेहरबानी हासिल करने वाले, उनसे नज़दीकी हासिल करने वाले उद्योगपति हैं, जिन पे करोड़ों रुपए देश के बकाया हैं, उन पे किस तरह से मेहरबानी की जाती है। और यहां कांग्रेस नेता और सांसद राहुल गांधी का जिक्र करना बेहद जरूरी है, क्योंकि सबसे पहले संसद में उन्होंने ही सरकार से यह मांग की थी कि देश के जो 50 विलफुल डिफॉल्टर्स हैं उनके नाम वह आ, सामने लाए। और उस समय निर्मला सीतारमन, जो हमारी देश की वित्त मंत्री हैं, उन्होंने साफ इंकार कर दिया था। और आज जब ये सारा मामला सामने आ रहा है तब राहुल गांधी ने दोबारा यह मांग की है कि किस आधार पर इन 50 लोगों के इतने हजार करोड़ रुपए बट्टे खाते में डाले गए, क्या प्राथमिकताएं थीं। और सीधे सीधे कहा है कि ये जो 50 लोग शामिल हैं, ये पचासों के 50 भाजपा और प्रधानमंत्री Narendra Modi के दोस्त हैं, फ्रेंड्स ऑफ बीजेपी हैं। क्या यह एक बड़े घोटाले का संकेत नहीं है? जिस तरह से नीरव मोदी के समय यह घोटाला सामने आया था, हजारों करोड़ रुपए हैं, इतने जीरो जो हमें और आपको गिनने मुश्किल हों। जिस देश में मामूली मामूली कर्जे के लिए किसान आत्महत्या करते हैं, मजदूर आत्महत्या करते हैं, वहां हजारों करोड़ रुपए देश के भगोड़ों को भी ये मेहरबानी आखिर मोदी सरकार क्यों दे रही है? इसका जवाब कौन देगा? शायद हमें और आपको दोनों को इस बारे में जानकारी नहीं है। एक तरफ हम देख रहे हैं कि करोड़ों की मेहरबानी सरकार उद्योगपतियों पर कर रही है और वहीं दूसरी तरफ दिखाई दे रहा है कि अपने कर्मचारियों का जो महंगाई भत्ता है, पेंशन वालों के जो भत्ता मिलता है, उस पर उनकी निगाह बनी हुई है, उसमें जो वृद्धि होनी चाहिए उसको रोक दिया गया है, खाली कोरोना को आधार बनाकर। साथ ही साथ इस समय जिस समय हम आप बात कर रहे हैं उस समय देश के 12 करोड़ कामगार जो असंगठित क्षेत्र में काम करते हैं, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो काम करते हैं, इनके बारे में जो रिपोर्ट आ रही है कि इनको एक भी पैसा नहीं मिला है, इन्हें कोई वेतन नहीं मिला है। इन तमाम चीज़ों के बारे में बात करना, इस मद में खर्च करना मोदी सरकार को अभी तक गवारा नहीं हुआ, जबकि लॉकडाउन का जो दूसरा घोषित चरण है वह खत्म होने को आया है। और विशेषज्ञों का कहना है कि जितनी नौकरियां गई हैं, आने वाले महीनों में और बड़े पैमाने पर नौकरियां जाने का अंदेशा है। लगभग 70 से 80 फीसदी जो इंडस्ट्रीज हैं, वहां पे जो काम करने वाले मजदूर हैं, उनको 2 जून की रोटी मिल पाना असंभव हो गया है। देश अभूतपूर्व Economic Crisis, आर्थिक संकट में है। हम जानते हैं कि कोरोना से पहले भी जो हमारी विकास दर है वो रसातल में जा रही थी और इस समय इस बारे में कोई बात करने को तैयार नहीं है। ऐसे में देश की नई पार्लियामेंट बनाने से लेकर बाकी तमाम काम, उद्योगपतियों को छूट देने से लेकर तमाम काम मोदी सरकार उसी रफ्तार में की जा रही है जैसे वो कोरोना से पहले कर रही थी। और वहीं दूसरी तरफ जो असल भारत है उसे भूखा और बेरोजगार छोड़ दिया गया है। हम कोरोना से लड़ने की बात तो कर रहे हैं तमाम घोटालों के बीच, लेकिन एक और जो बड़ा घोटाला है जिस पे बात बहुत कम हो रही है और जिस पे जांच होनी चाहिए, वह है रैपिड टेस्ट किट जो चीन से आनी थी, चीन से आई और इसके बारे में यह पता चला कि वह बहुत ही निम्न दर्जे की आई। जब आपत्ति उठी, सवाल उठाया, तो चीन ने साफ कहा कि हमने तो आपको अच्छे रेट वाली अच्छी किट देने का वादा किया था, लेकिन आप दाम देने को तैयार नहीं थे और आप ही ने तय किया कि आपको यह रद्दी वाली किट चाहिए। और फिर आनन फानन में हम पाते हैं कि ये रैपिड टेस्ट किट का जो सौदा है यह कैंसिल किया गया, तमाम जगहों पे जो पहुंची वो कोई किसी काम की नहीं आई। ऐसे समय जिस समय देश में जांच करने की किट नहीं है, उस समय घटिया रैपिड टेस्ट किट आखिर क्यों ऑर्डर की गई? यह आदेश किसका था? यह मामला भी अचानक ही सामने आया। तीन कंपनियों की आपसी लड़ाई जो हुई हाई कोर्ट में, वहां से निकल के हमारे और आपके सामने आया। लेकिन इसने एक बात तो यह बताई कि कोरोना के समय भी कुछ कंपनियों को फायदा पहुंचाने की जो पूरी कोशिश है वह कितनी खतरनाक और जानलेवा साबित हो रही है हमारे प्यारे देश भारत के लिए। दोस्तों, हम लगातार इस बात पर चिंता व्यक्त कर रहे हैं अपने तमाम कार्यक्रमों में कि जिस समय देश कोरोना संकट से जूझ रहा है, जिस समय लॉकडाउन चल रहा है, उस समय आखिर Delhi Police क्यों जो एक्टिविस्ट हैं, जो छात्र नेता हैं, उन पर शिकंजा कस रही है। दिल्ली में आइसा की जो नेता हैं Kawalpreet Kaur, उनके घर पर जाकर उनका फोन सीज कर लिया Delhi Police ने। आखिर क्यों? जो वजह बताई है वे बेहद चिंताजनक है। Kawalpreet Kaur दिल्ली की एक जानी मानी छात्र नेता हैं, आइसा की नेता रही हैं, वो अभी भी हैं, और वे एक प्रमुख चेहरा रही, चाहे वो नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ जो आंदोलन चल रहा था उसका, और उसके बाद दिल्ली को जिस तरह से जलाया गया, झुलसाया गया सांप्रदायिक आग में, जिसमें 50 से अधिक भारतीय नागरिक मारे गए, वहां पर भी वे सक्रिय थीं। और देखिए, पूरा मामला जो उनके खिलाफ Delhi Police बना रही है वह यह बना रही है कि वे ही उस साजिश का हिस्सा थी जिस साजिश को बुन रही है Delhi Police इस समय बड़े ही खतरनाक ढंग से। हमने देखा है कि इससे पहले उमर खालिद, सफूरा जरगर, तमाम और लोगों पर भी मामले बनाए गए, और यहां पर भी कमलप्रीत के खिलाफ जो मामला बनाने की कोशिश Delhi Police कर रही है वह कमोबेश इसी ढंग का है। हमने कोशिश की कमलप्रीत से बात करने की, आइए सुनते हैं उनका क्या कहना है।
थोड़ा ये बताइए कि क्या घटनाक्रम रहा, कैसे चीज़ें यहाँ तक पहुँची?
बेसिकली ट्वेंटिएथ को, ट्वेंटिएथ अप्रैल को छः लोग पहले स्पेशल सेल के Delhi Police के मेरे घर पे आए थे, जो मेरा ऑफिशियल एड्रेस है, जो सारे डॉक्यूमेंट्स में है। और वहाँ पे उन लोगों ने मेरे जो फैमिली मेम्बर्स रहते हैं, सब सिंपल लोग हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, उनको कहा कि आप कवलप्रीत को पेश करिए। और जब उन्होंने कहा वो यहाँ नहीं रहती तो उन, उन्होंने मेरा नंबर दे दिया और कहा कि ये उनका नंबर है, आप उनको कांटेक्ट कर लीजिए। फिर उन लोगों ने कांटेक्ट नहीं किया, वो वहाँ से चले गए। और अब वो दोबारा से मंडे को आए थे, ट्वेंटी सेवेंथ को सेम घर पे आए और घर वालों ने कहा कि आपने उसको कांटेक्ट क्यों नहीं किया, वो यहाँ नहीं रह रही है। तो उन्होंने कहा नहीं, अब हम लोग तब तक नहीं जाएंगे जब तक आप उनको यहाँ नहीं बुलाएंगे। तो फिर मुझे मेरे घर से कॉल आया और मैं वहाँ पर गई। फिर Delhi Police के जो स्पेशल सेल के लोग हैं उन्होंने कहा कि आपका फ़ोन हम सीज़ करने के लिए आए हैं। तो फ़ोन उन लोगों ने
क्या कारण, क्या कारण उन्होंने बताया उस समय जब आपको सीज, फ़ोन सीज करने की बात कही तो?
एक्चुअली उन्होंने कोई रीज़न ही नहीं बताया था। वो बस ये कह रहे थे कि ये जो Delhi Riots हुए थे उसमें इन्वेस्टिगेशन के लिए हम लोग आपका फ़ोन लेके जा रहे हैं और हम फॉरेंसिक जांच करेंगे कि आपके फ़ोन से कोई।
हेट स्पीच आप लोगों ने तो नहीं दी या आप लोगों ने सर्कुलेट तो नहीं किया। और बहुत सरप्राइजिंग था। और तो उस मैंने कहा कि आपके पास कोई नोटिस है, कुछ है, तो मैंने कहा ऐसा कुछ नहीं है, बट आपका फ़ोन हम लेके जाएंगे। फिर उसके बाद मैंने कहा कि आप मुझे कुछ सीज़र में जो मेमो होता है आप वो मुझे दे के जाइए। फिर उसमें उन्होंने मेंशन किया कि ये एफआईआर नंबर है, तो वो सेम एफआईआर है जिसमें इन्होंने जामिया के दो स्टूडेंट्स को भी अरेस्ट किया है और बाकी सारे उसमें चार्जेस यूएपीए जो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट है, आर्म्स एक्ट हैं और बाकी जो मर्डर के चार्ज, राइटिंग के चार्ज।
हम्म, जी। मतलब सेम सेम वही आ, केस है जिसमें बाकी लोगों, जिसमें उमर खालिद को यूएपीए और सफूरा जरगर भी गिरफ्तार हैं, वही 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 मामला है।
जी। अब वो सेम एफआईआर है जिसमें मीरान और सफूरा का अरेस्ट हुआ है और उमर मेंशन किया है एफआईआर में, उसी के तहत वो लोग इन्वेस्टिगेशन में लेके गए हैं।
अच्छा। अच्छा, ये आप कैसे लगता है कि ये जो सारी चीज़ें वीव कर रही है या प्रेजेंट कर रही है Delhi Police, दिल्ली राइट से कनेक्ट करते हुए तमाम चीज़ों को, तो इस पे आपकी क्या टिप्पणी है?
आ, ये ये तो बहुत, जब ये पैंडमिक शुरू हुआ, उस पैंडमिक से पहले अगर हम लोग जाएं और देखें तो देश भर में मास प्रोटेस्ट चल रहे थे सीएए के खिलाफ में, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के खिलाफ, जिसमें स्टूडेंट्स भी बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रहे थे और उसमें काफ़ी ज़्यादा आगे थे। और अब जब पैंडमिक का सिचुएशन है, पूरा देश लॉकडाउन के अंदर है, तो वो लोग चाह रहे हैं कि जो पूरा बड़ा डेमोक्रेटिक मूवमेंट देश के अंदर शुरू हुआ था, जिसमें खास तौर पे मुस्लिम महिलाएं भी सबसे आगे थी, शाहीन बाग और अलग-अलग देश में शाहीन बाग भी बने थे और ख़ास तौर पे कैंपसेस से स्टूडेंट्स लोग उसमें शामिल थे। तो हम उस मूवमेंट को किस तरह से अभी ख़त्म कर सकते हैं ताकि शायद जब पैंडमिक ख़त्म होगा और फिर से डेमोक्रेटिक वॉइसेस इमर्ज होना शुरू होंगी तो गवर्नमेंट को कटघरे में डालेंगी। तो वो अभी इस पूरे टाइम में ही हम सबको चुप करा देना चाहते हैं।
आपको क्यों निशाने पर ले, आपको क्यों निशाने पर लिया, क्या लगता है आपको?
आ, मेरे हिसाब से हम सारे स्टूडेंट्स ही उसमें काफ़ी इस पूरे मूवमेंट में एक्टिव थे C A, N R C, N P R के खिलाफ। और मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की पिछले छः सालों से स्टूडेंट रही हूँ और मेरा ग्रेजुएशन भी बीए में साइकोलॉजी में वहीं से हुआ है और मैंने अभी लास्ट ईयर अपना लॉ कंप्लीट किया था लॉ फैकल्टी से। और कैंपस के अंदर भी हम लोग तमाम जो सवाल हैं, चाहे वो पब्लिक फंडेड एजुकेशन का सवाल हो, जेंडर जस्टिस, सोशल जस्टिस का सवाल हो, हम लोग उसको उठाते रहे हैं। और जब सीएए का भी प्रोटेस्ट शुरू हुआ तो हमने अपने कैंपसेस में बड़े-बड़े रैलीज़ किए। इवन कुछ हद तक लोग कहते हैं कि जेएनयू और जामिया में प्रोटेस्ट होते हैं, डीयू तो फिर भी आ, कम बोलता है, लेकिन DU also had a very big rally जो काफ़ी कवर भी हुआ था, तमाम थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स ज्वाइन।
जी, एक चीज़ यहाँ पर आपको मैं रोकते हुए जानना चाह रही हूँ कि ये जो सारा आपका नाम, आयसा का नाम, पीएफआई का नाम, ये आरएसएस और उनके जो नेटवर्क्स थे उसमें पहले से आ रहा था, ये ये क्या कोइंसिडेंस है या कैसे आप इसको देख रहे हैं?
ये तो बिल्कुल इसी चीज़ को पॉइंट करता है कि it's a pre planned पूरा स्ट्रैटेजी, जिसको Delhi Police जो है वो पूरा पुराना जो आरएसएस का स्क्रिप्ट है उसको ही अब इम्प्लीमेंट कर रहा है। क्योंकि मार्च के अंदर ही राजस्थान पत्रिका में आरएसएस का एक बयान आया था कि जो दिल्ली के अंदर वायलेंस हुआ है नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में, वो आइसा और पीएफआई का लिंक है, जिसको वो लोग कह रहे थे कि जिहादी एंड कौमी लिंक है, और उन लोगों ने इसको इनैक्ट किया है। और उसके बाद जो group of intellectuals and academicians करके जितने भी राइट विंग टीचर्स हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के खास तौर पे, और जो एक लॉयर हैं मोनिका अरोड़ा, डूसू में वो एबीवीपी से रही हैं, उन लोगों ने नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में विजिट करके ये कंक्लूजन निकाला कि यहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं लेफ्ट ऑर्गेनाइजेशन आइसा के और जो पीएफआई है, इन लोगों ने मिलके यहाँ पर ये दंगा भड़काया था और उसमें काफ़ी बार आइसा का मेंशन भी किया है। तो बात साफ है कि ये लोग अब स्टूडेंट्स को इम्प्लिकेट करना चाह रहे थे एक ऐसे वायलेंस की घटना में जिसको पूरी तरह से गवर्नमेंट के एमपी ने हेट स्पीच दे के, गवर्नमेंट भाजपा के लोगों ने हेट स्पीच दे के उसको उकसाया था।
दोस्तों, खोज खबर में हमारी कोशिश रहती है उन खबरों पर ज़्यादा जोर देने की जिन खबरों पर चर्चा बाकी जगहों पे नहीं होती है, और कम से कम ऐसे संकट के दौर में जब कोरोना का संकट है, जब लॉकडाउन का संकट है, ऐसे में बहुत ज़रूरी है जलते हुए सुलगते हुए ज़मीन के सवाल उठाना। सरकार जो कर रही है, जो हमें दिखाई नहीं दे रहा, वह आपके साथ साझा करना। हमारी कोशिश तभी आगे बढ़ सकती है जब आपका साथ मिले। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए खोज खबर न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।